गुड मॉर्निंग बच्चों, कैसे हैं आप लोग? I hope सब अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छा हूं जी। एक बार फिर से स्वागत है बेटा आप लोगों का एक न्यू ब्रांड चैप्टर में, और जिसका नाम है depreciation. ठीक है बेटा, तो सर आज हम पढ़ने जा रहे हैं depreciation, और depreciation में हम आज क्या पढ़ने वाले हैं? आज हम लोग बिल्कुल इस चैप्टर से थोड़ा सा पहले हालचाल पूछेंगे, जान पहचान करेंगे। ठीक है, चैप्टर काफ़ी बड़ा है और ये depreciation का जो कॉन्सेप्ट है आपके हमेशा काम आएगा। तो आज की क्लास में हम बिल्कुल बेसिक सी बातें करेंगे, depreciation होता क्या है, ठीक है, क्या क्या रीजंस हैं, फैक्टर्स कौन से होते हैं। तो बिल्कुल आज हम जान पहचान करेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ने वाले। स्टार्ट करें बेटा। पहले बात करते हैं सर depreciation मीन्स क्या होता है। बेटा depreciation का मतलब होता है reduction in the value of tangible assets. जब हमारी किसी टेंजिबल एसेट्स की वैल्यू में गिरावट आती है, गिरावट मतलब कमी आती है। सर फॉर एग्जाम्पल मैं आपसे कहता हूं कि मैंने क्या किया, मैं <clears throat> अपने लिए, अपने सेंटर के लिए एक एसी लेके आया। ठीक है, उस एसी की जो लाइफ है बेटा, वो लाइफ कितनी है? 5 साल है। तो फॉर एग्जाम्पल जो मैं एसी लेके आया, उस एसी की लाइफ कितनी है? 5 साल, और उसकी कॉस्ट कितनी है बेटा? 1 लाख रुपए। तो 1 लाख रुपए उसकी कॉस्ट थी और उसकी लाइफ कितनी है? 5 ईयर्स। इसका मतलब सर उस एसी की, एयर कंडीशनर की हर साल वैल्यू कितनी कम हो रही है? 20,000 रुपए। तो इस 20,000 को हम क्या कहते हैं? depreciation. ठीक है बेटा, तो depreciation means reduction in the value of tangible assets. ठीक है, तो एक छोटा सा एग्जांपल दिया कि मैंने 1 लाख रुपए की मशीनरी खरीदी और उस मशीनरी की लाइफ कितनी है सर? उस मशीनरी की लाइफ 5 साल है। तो इसका मतलब हर साल उसकी वैल्यू कितनी रिड्यूस हो रही है? 20,000। इसी को हम क्या बोलते हैं बेटा? depreciation. I hope मेरी यहां तक बात क्लियर होगी। चलिए, तो कहता है depreciation मींस क्या होता है? रिडक्शन। रिडक्शन मतलब होता है कमी। रिडक्शन मतलब क्या होना? उसकी वैल्यू डिक्रीज हो जाना। इन the value of किसकी? टेंजिबल। टेंजिबल का मतलब सर क्या हुआ? बिल्डिंग की बात कर रहे हैं, मशीनरी की बात कर रहे हैं और फर्नीचर की बात कर रहे हैं, या कोई स्पोर्ट्स इक्विपमेंट्स हैं। तो जितनी भी टेंजिबल एसेट्स है, जब उनकी वैल्यू में गिरावट आती है तो उसी को हम क्या बोलते हैं? depreciation. ठीक है बेटा, I hope यहां तक कोई डाउट नहीं होगा। मैंने आपको एग्जाम्पल भी दिया कि 1 लाख रुपए की एसेट्स है और उसकी 5 साल लाइफ है, तो हर साल बाद, हर एक साल के बाद इसकी वैल्यू कितनी कम हो रही है? 20,000। I hope मेरी बात यहां तक आपको क्लियर होगी। चलिए अब बात कर रहे हैं हम सर रिडक्शन क्यों लगता है, किसी एसेट्स की वैल्यू क्यों कम होती है। बहुत अगर मैं आपको बताऊं कि मेनली 3 बातें होती हैं एसेट्स की वैल्यू क्यों कम होती है। सर सबसे पहला फैक्टर होता है यूज ऑफ एसेट्स। यार किसी एसेट्स को यूज करोगे तो क्या होगा, उसमें वियर एंड टीयर होगा, टूट फूट होगी, है ना। अब एक मशीनरी खरीदी भाई, पूरे साल दिन में 24 घंटे वो मशीनरी चल रही है, तो भाई मशीनरी क्या होती है, यूज कर रहे हो उसको, तो कहीं ना कहीं क्या होगा, वेयर एंड टीयर होगा, टूट फूट होगा, तो उससे वैल्यू क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो पहला रीजन हो गया यूज ऑफ एसेट्स, ठीक है। दूसरा सर, दूसरा होता है मेरे बच्चों लाइफ होती है, हर एसेट्स की एक लाइफ होती है, है ना। तो फॉर एग्जांपल हमने एक मशीनरी परचेज करी और उसकी लाइफ कितनी है, 5 साल बाद, एस्टिमेटेड लाइफ है, तो 5 साल बाद वो बिल्कुल क्या हो जाएगी, खत्म हो जाएगी। जैसे आप एक मोबाइल फ़ोन खरीदते हो, है ना, तो आप कहते हैं इस मोबाइल फ़ोन की मैक्सिमम लाइफ कितनी है, 5 साल है, चाहे आप चेंज से 1 साल में कर लेते हो बेटा, ठीक है। तो दूसरा फैक्टर हमारा क्या है बच्चा, life of efflux of time, ठीक है। तो मैं बात कर रहा था कि कौन कौन से फैक्टर हैं। पहले हमने बात करी बेटा क्या, यूज ऑफ एसेट्स। तो यूज ऑफ एसेट्स मैंने क्या बताया आपको, किसी एसेट्स को यूज करोगे तो क्या होगा, वेयर एंड टीयर। एसेट्स को अगर आप यूज कर रहे हैं तो उसमें क्या आएगी, टूट फूट आएगी। इफ्लक्स ऑफ टाइम का मतलब हुआ बेटा लाइफ ऑफ एसेट्स। तो मैंने कहा यार जो एसेट्स की लाइफ होती है ना वो क्या होती है, फाइनाइट होती है मेरे भाई, 5 साल, 10 साल, 20 साल, है ना, इनफाइनाइट तो होती नहीं है बेटा। तो जो दूसरा फैक्टर है depreciation लगने का वो है मेरे बच्चों इफ्लक्स ऑफ टाइम। बाकी जितने भी रीजन है इनको <clears throat> ये बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, ये बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन पढ़ना बहुत जरूरी है। अब बाकी जो रीजन मैं समझाता हूँ क्या है। अगला पॉइंट लिखा है बेटा ऑब्सोलेंस होना, ऑब्सोलीट हो जाना या ऑब्सोलेंस। मेरी बात ध्यान सुनिए। फॉर एग्जाम्पल आपके पास एक फ़ोन है और वो फ़ोन आपके टच वाला नहीं है, वो पैड वाले फ़ोन चलते थे ना पहले, है ना, वो वाला फ़ोन है। वो फ़ोन बहुत बढ़िया चल रहा है, बहुत बढ़िया चल रहा है, लेकिन क्या हुआ मार्केट में उसी दौरान नई इनोवेशन आई, है ना, कुछ चेंजेस आए मार्केट में, चेंजेस की वजह से टच फ़ोन आ गए। तो आपका फ़ोन तो चल रहा है, लेकिन आपने क्या किया, उस फ़ोन को छोड़ के आप न्यू टेक्नोलॉजी में आ गए और आपने क्या किया, वो फ़ोन छोड़ के नया फ़ोन ले लिया। तो ऐसा नहीं जो फ़ोन आपने छोड़ा वो चल रहा है, बढ़िया है, ओके, लेकिन क्या हुआ, एक नई इनोवेशन, एक न्यू टेक्नोलॉजी की वजह से आपने उसको छोड़ दिया। तो ऐसी मार्केट में होता है। मान लीजिए किसी कंपनी के पास एक एक्स मशीन है और वो ठीक से काम कर रही है, अच्छा प्रोडक्शन कर रही है, लेकिन मार्केट में कुछ चेंजेस आए, कुछ नई मशीनरी आ गई जिससे हमारी कॉस्ट कम होगी, प्रोडक्शन ज़्यादा होगा, तो कंपनी क्या करती है, उस पुरानी मशीन को छोड़ के नई मशीन को उठा लेती है, खरीद लेती है। तो जो पुरानी मशीन है वो ठीक है, उसकी लाइफ अभी है और वो काम भी कर रही है, लेकिन फिर भी हम लोग उसे छोड़ देते हैं, तो उसे कहते हैं बेटा ऑब्सोलेंस या ऑब्सोलीट हो जाना, ठीक है। चौथा पॉइंट होता है बेटा एक्सीडेंट्स। यार एक्सीडेंट्स कोई रेगुलर बेसिस पे तो होते नहीं है, कभी कभी हो जाता है हैपन, है ना, फैक्ट्री में काम कर रहे हैं और किसी भी रीजन से एक्सीडेंट हो गया, तो उस समय भी हानि एसेट्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, ठीक है बेटा।
तो मैंने अभी तक क्या बताया आपको मोटा मोटा, मैंने ये बताया यार कि depreciation का मतलब होता है reduction value of tangible assets, और इसके बेसिकली ये चार रीजन है। ठीक है, गवर्नमेंट की बहुत सारी पॉलिसी होती है, कोई नई इनोवेशन आ जाए, नई टेक्नोलॉजी आ जाए, उसके कारण भी एसेट्स की वैल्यू कम होती है। लेकिन जो मेन रीजन है वो दो ही है मेरे बच्चों, एक तो यूज ऑफ एसेट्स और दूसरा होता है life of assets. I hope यहां तक बात क्लियर होगी बच्चा। चलिए एक नेक्स्ट वर्ड है जिसका नाम है डिप्लीशन। देखो हमने कहा कि जब किसी टेंजिबल एसेट्स की वैल्यू कम होती है उसे depreciation कहते हैं। सर हमारे पास कुछ इंटेंजिबल एसेट्स भी है, हमने गुडविल परचेज कर रखी है, कोई पेटेंट्स है, कॉपीराइट है, ट्रेडमार्क है, अगर उनकी वैल्यू में गिरावट आएगी तो वो भी क्या है, रिडक्शन हो रहा है। तो क्या सर हम उसे भी depreciation बोलेंगे? नहीं, तो उसके लिए एक अलग से नाम है मेरे बच्चों जिसे कहते हैं हम अमोर्टाइजेशन। तो अमोर्टाइजेशन का मतलब होता है जब किसी इंटेंजिबल एसेट्स की, किसकी बेटा, किसी इंटेंजिबल एसेट्स की वैल्यू में कोई रिडक्शन होता है तो उसे हम कहते हैं अमोर्टाइजेशन। एग्जाम्पल मैंने बता दी आपको, पेटेंट्स, कॉपीराइट, ट्रेडमार्क या परचेज गुडविल। जो गुडविल हमने जनरेट नहीं करी है, हमने खरीदी है, तो उसकी वैल्यू में जितना भी रिडक्शन होगा उसे हम कहते हैं अमोर्टाइज होना या अमोर्टाइजेशन। ठीक है, तो depreciation मींस, depreciation किस में होता है, टेंजिबल में, और अमोर्टाइजेशन किस में होता है, इंटेंजिबल में। I hope यहां तक क्लियर होगा। सर एक चीज और होती है डिप्लीशन। क्या नाम बेटा इसका? डिप्लीशन। डिप्लीशन का मतलब ये होता है जब कोई हमारी जो वेस्टिंग एसेट्स होती है, सर वेस्टिंग एसेट्स कौन सी होती है? जितने भी हमारे नेचुरल रिसोर्सेज होते हैं, क्या होते हैं बेटा, जितने भी हमारे नेचुरल रिसोर्सेज होते हैं। फॉर एग्जाम्पल कोयले की खानें होती है, है ना, तो कोयले की खान में हम लोग क्या करते हैं, उसमें से हम क्या कर रहे हैं, रेगुलर बेटा क्या कर रहे हैं, एक्सट्रैक्शन ऑफ माइन कर रहे हैं, है ना, वो कोयला निकालते जा रहे हैं बेटा, तो उसकी जो एक टाइम के बाद क्या होगा, बिल्कुल खत्म हो जाएगा। तो सेम वही है, डिप्लीशन मीन्स हुआ कि जब हमारी क्या होती है, वेस्टिंग एसेट्स की वैल्यू क्या करती है, रिड्यूस करती है। ठीक है, तो जितने भी नेचुरल रिसोर्सेज हैं उनकी वैल्यू जो रिड्यूस कर रही है उसे हम कहते हैं डिप्लीशन। तो extraction of coal from coal mine, तो जब कोल माइन से आप कोल निकालेंगे तो उसकी वैल्यू भी क्या होगी, रिड्यूस करती जाएगी। तो ये बिल्कुल बेसिक सा पॉइंट है, I hope आपको क्लियर होगा। चलिए फैक्टर की बात करते हैं बेटा। चलिए बच्चों, तो हम लोग बात कर रहे हैं factor determining the amount of depreciation. अब हम बात कर रहे हैं depreciation की कैलकुलेशन कैसे करते हैं और depreciation निकालने के लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट चीजें क्या हैं। तो तीन बड़ी इंपॉर्टेंट बातें हैं बच्चे, मेरी बात ध्यान सुनना। सर पहला पॉइंट है total cost of assets. Total cost of assets sir क्या होता है, मेरी बात बहुत ध्यान सुनिए। Total cost of asset sir क्या होता है, आप मार्केट में गए और आपने एक मशीनरी परचेज करी, तो जो कॉस्ट ऑफ मशीनरी थी मेरे बच्चे, आपने पूछा कितने की मशीन है, उन्होंने कहा जी 10 लाख रुपए की मशीनरी है। ठीक है, तो क्या ये 10 लाख रुपए उस मशीन की टोटल कॉस्ट हो गई? नहीं बच्चे, एक बात बताओ, मशीनरी आपने खरीदी, अब जब मशीनरी खरीदोगे तो उस पर क्या लगता है, जीएसटी लगता है, टैक्सेस लगते हैं।
तो वो जीएसटी भी क्या हो गया, एक कॉस्ट नहीं होगी बेटा आपके लिए। फॉर एग्जाम्पल 10 लाख रुपए के ऊपर 1 लाख रुपए का जीएसटी लग गया या कोई भी अदर टैक्सेस लग गए बेटा। मेरी बात बहुत ध्यान सुनना, ठीक है सर। अमाउंट के पीछे मत जाना कि सर 1 लाख रुपए कैसा आ गया। अब एक बात बताओ, 10 लाख रुपए की मशीन ली, 1 लाख रुपए जीएसटी लग गया। आपसे पूछा मशीन कितने की है? सर 11 लाख रुपए की, 10 लाख की थी और 1 लाख रुपए टैक्सेस लग गए, ठीक है। अब ये मशीन जो आप करोगे, जो लेके आओगे घर पे, कैसे आएगी, आपकी फैक्ट्री तक कैसे आएगी? सर इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, एक ट्रक, टेम्पू या कोई क्रेन बुला के लानी पड़ेगी, है ना, किसी बड़े डंपर में आएगी। तो उसके लिए क्या लगेगा, कैरिज रेट लगेगा बेटा। हाँ जी सर, 50,000 रुपये का किराया भाड़ा लग गया, ठीक है सर। सर एक बात बताओ, 10 लाख रुपए की मशीन लाओगे तो क्या फैक्ट्री में कहीं भी रख दोगे? नहीं बेटा, उसके लिए एक स्पेस बनवाना पड़ता है, उसके लिए एक मजदूर बुलाओगे आप, है ना, उस मजदूर को वेजेस दोगे, फिर इंजीनियर आएगा कंपनी से, उसे इंस्टॉल करेगा, ठीक है सर। तो मैं कहता हूं इंस्टॉलेशन चार्जेस 1 लाख रुपए लग गए, ठीक है। तो आपसे पूछा गया भाई मशीन कितने की है, तो आप 10 लाख की थोड़ी बोलोगे। तो आपने कहा 10 लाख की मशीन थी, 1 लाख रुपए के ये खर्चे, 50,000 के ये खर्चे और ये लग गए, तो आपकी मशीन कितने की हो गई, 12.5 लाख रुपए की हो गई। तो sir total cost of assets का मतलब होता है जब कोई मशीन आप खरीदते हो और जब तक उसे हम यूज ना करें उस वक्त तक जितने भी खर्चे लगेंगे वो सारे हम उसकी कॉस्ट में ऐड करते हैं। और ये जो कॉस्ट में ऐड करते हैं इसी को हम क्या कहते हैं, कैपिटलाइजेशन। नाम सुना होगा आपने वर्ड कैपिटलाइजेशन का मतलब क्या होता है कि किसी भी न्यू एसेट्स को एक्वायर करते समय जितने भी खर्चे आप करते हैं वो सारे उसकी कॉस्ट में ऐड हो जाते हैं, इसे कहते हैं कैपिटलाइजेशन करना। थोड़ा जीएसटी के मुद्दे में बात करनी पड़ेगी। जीएसटी में जिन बच्चों ने पढ़ लिया होगा कि सर हमने जब गुड्स मशीनरी खरीदी जीएसटी दिया, इनपुट हो गया, लेकिन <clears throat> आगे क्या होगा, हमें इसका बेनिफिट भी मिल जाएगा, है ना। तो इसलिए आप जीएसटी को यहां से हटा भी सकते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं हम ये मान के चल रहे हैं कि फॉर एग्जांपल मैं समझा रहा था वैसे से, तो जीएसटी के जो खर्चे होते हैं कहीं ना कहीं सेट ऑफ हो जाते हैं, है ना। तो मैं अब मान के चलिए कोई और टैक्सेस है, तो 12.5 लाख रुपए की हमारे यहाँ पे क्या हो गई, मशीनरी की कॉस्ट हो गई। तो sir total cost of assets का मतलब ये हुआ कि मशीन आपको फाइनली कितने की पड़ी, तो जितने की ली और उसको स्टार्ट करने तक के जितने भी खर्चे होंगे वो सारे खर्चे कैपिटलाइज होते हैं। I hope मेरी बात यहां तक क्लियर हो गई। चलिए सर दूसरा फैक्टर बताइए। दूसरा फैक्टर है estimated useful life of assets. हम बात क्या कर रहे हैं, हम लोग मेरे बच्चों ये बात कर रहे हैं कि भाई किसी भी एसेट्स पे depreciation लगाने से पहले कौन कौन से मेन फैक्टर होते हैं। तो पहले हमने बात करी कॉस्ट, कितने की मशीन पड़ी। दूसरा हम बात कर रहे हैं useful life of assets estimated. Sir estimated क्यों बोल रहे हो? फॉर एग्जाम्पल मैं अपने यहां पर अपनी कोचिंग में फर्नीचर लेके आए, एक सिंगल चेयर लेके आया। तो <clears throat> accountant ने पूछा, सीए ने पूछा, हाँ भाई ये फर्नीचर आप लेके आए, ये चेयर लेके आए, इसकी लाइफ कितनी है? तो एक बात बताओ, क्या मैं एग्जैक्टली इसकी लाइफ बता सकता हूँ? मैंने कहा सर नॉर्मली 5 साल एक चेयर चल पड़ती है, मतलब 5 साल तक कोई दिक्कत नहीं होती है। लेकिन हो सकता है किसी साल ऐसे खतरनाक से बच्चे आए कि पहले दिन उस चेयर को तोड़ दे बेटा। तो जो एस्टिमेटेड लाइफ ऑफ एसेट्स होती है बेटा, यूजफुल लाइफ जो होती है, वो हम एस्टिमेट कर सकते हैं कि ये मशीन की लाइफ कितनी है, कितने साल ये चलेगी। तो इसे कहते हैं हम लोग लाइफ ऑफ एसेट्स। समझ पा रहे हैं? तो मैंने एग्जांपल दिया था स्टार्टिंग में, आज आपने 1 लाख रुपए की मशीन परचेज करी और इसकी लाइफ कितनी है, 5 ईयर्स है। तो बेटा इस 5 ईयर्स से ही तो मैंने क्या निकाला कि उस पर एनुअल depreciation कितना है, 20,000। तो ये वाला जो फैक्टर है ये भी इंपॉर्टेंट है, मशीन कितने की है ये फैक्टर इंपॉर्टेंट है। बात समझ आई? तो हमने दो मुद्दों पर बात करी अभी तक कि total cost of assets machine कितने की है और दूसरा उस मशीन की एस्टिमेटेड यूजफुल लाइफ क्या होगी, कितने साल तक वो इफेक्टली काम कर पाएगी। I hope यहां तक बात क्लियर होगी बच्चा। चलिए सर तीसरा मुद्दा बताइए, तीसरा फैक्टर क्या है? तीसरा फैक्टर मेरे बच्चों एक छोटा सा मुद्दा है जिसे हम बोलते हैं स्क्रैप वैल्यू। क्या बोलते हैं बेटा? Scrap value. Scrap value बोलते हैं या इसे रेजिडुअल वैल्यू बोलते हैं बेटा, रेजिडुअल वैल्यू। सर क्या होती है स्क्रैप वैल्यू या रेजिडुअल वैल्यू? ये होती है कि एक बात मेरी ध्यान सुनो, मैंने कहा 1 लाख रुपए की मैंने मशीन खरीदी और उसकी एस्टिमेटेड लाइफ 5 ईयर्स है। सर 5 साल बीत गए, मेरी बात ध्यान सुनना, 5 साल खत्म हो गए। अब एक बात बताओ, 5 साल खत्म हो गए तो इसका मतलब क्या हुआ, मेरी बुक से वो मशीनरी खत्म हो गई। अभी आपको I think ये बात समझ नहीं आएगी, सर कैसे खत्म हो गई? 20,000 रुपये हर साल डैप लगा रहे हो तो 5 साल में डैप कितना लग जाएगा, 1 लाख रुपए। तो जो 1 लाख रुपए की मशीन थी खत्म हो गई। लेकिन क्या फिजिकली भी वो मशीन में बाहर फेंक दूं कि हमारे सीए ने कहा भाई इसकी लाइफ 5 ईयर्स थी और आप 5 ईयर्स आपने यूज़ कर लिया, बाहर फेंक दो, ऐसा नहीं होता है ना। तो 5 साल यूज़ करने के बाद ठीक है, अब वो क्या करेंगे हम लोग उसे, हम वैसे भी हिंदुस्तानी है बेटा, कोई चीज़ फ्री में छोड़ता नहीं है, तो इस मशीन को हम क्या करेंगे, कबाड़ी वाले को देंगे। तो सर स्क्रैप वैल्यू और रेजिडुअल का मतलब होता है कबाड़ी का जो भाव होता है at the end of life, जब उसकी लाइफ खत्म हो जाएगी तो वो कितने में चली जाएगी, तो उसे हम कहते हैं कबाड़ी का रेट जो होता है। समझ पा रहे हैं बेटा? तो 3 बड़े इंपॉर्टेंट मुद्दे हैं, अगर इनमें थोड़ा सा भी चेंजेस होगा तो उससे हमारे depreciation में फर्क पड़ता है। ठीक है सर, तो पहला है टोटल कॉस्ट ऑफ एसेट्स, दूसरा है estimated useful life of assets. Sir ये स्क्रैप वैल्यू कैसे पता लगती है? ये भी एस्टिमेटेड होती है भाई। हम एस्टिमेट लगा रहे हैं यार कि अगर मैंने ये फोन, फॉर एग्जांपल एक फोन जिससे मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूं, 1 लाख का फोन लिया था, 5 साल लाइफ है, तो कॉस्ट तो 1 लाख रुपए हो गई और एस्टिमेट कर लिया 5 साल इसकी लाइफ है। अब 5 साल बाद कितने का बिकेगा, एस्टिमेट कर रहा हूं यार 5,000 का बिक जाएगा, तो उसे हम बोलते हैं स्क्रैप वैल्यू या रेजिडुअल वैल्यू। चल सकते हैं आगे, चलिए नेक्स्ट पार्ट लिखिए बेटा।
चलिए बच्चों, तो हम बात कर रहे हैं आगे मेथड ऑफ depreciation. ये depreciation निकालने के मेथड कितने होते हैं सर? इसके भी मेथड होते हैं। हाँ जी मेरे बच्चों, तो depreciation को एलोकेट करने के मेथड होते हैं सर, इसके 8 मेथड हैं। क्या सर हमें 8 मेथड पढ़ने हैं? नहीं मेरे बच्चों, 8 थोड़ी पढ़ने हैं आपको, आपको मेरे बच्चों केवल 2 मेथड पढ़ने हैं, ठीक है। तो आपके पास जो पार्ट में है जो हमें 11th class के लिए पढ़ने हैं, एक पढ़ना है SLM, sir क्या होता है, और एक पढ़ना है WDB, ठीक है। तो इसका मतलब हो गया straight line method, straight line method, और दूसरा हमारा बेटा है रिटर्न डाउन वैल्यू मेथड, ठीक है, रिटर्न डाउन वैल्यू मेथड, ठीक है। तो ये दो मेथड की हमें चर्चा करनी है और बाकी जो मेथड आपके सिलेबस में नहीं है, ठीक है बेटा। तो एक बार जल्दी से रिवाइज करते हैं हमने क्या पढ़ा। हमने कहा सर depreciation का मतलब होता है reduction in the value of tangible assets. अगर हम बात करें हमारी कोई इंटेंजिबल एसेट्स की वैल्यू कम हो रही है तो उसे हम अमोर्टाइजेशन कहते हैं। और एक वर्ड था डिप्लीशन, जो भी नेचुरल रिसोर्सेज है जब उनकी वैल्यू कम होती है तो उसे हम कहते हैं डिप्लीशन। फिर हमने बात करी यार कौन कौन से फैक्टर्स हैं, I am sorry कौन कौन से रीजन है जिनके कारण हमारी एसेट्स की वैल्यू कम होती है। तो हमने 4 रीजन की बात करी। पहले हमने बात करी बेटा किसकी, यूज ऑफ एसेट्स, एसेट्स को यूज करेंगे तो उसकी वैल्यू कम होगी, वेयर एंड टीयर होगा। दूसरा क्या था, इफ्लक्स ऑफ टाइम की बात करी हम लोगों ने। तीसरा हमने तीसरी बात करी मेरे बच्चा किसकी, एक्सीडेंट की बात करी, और एक बीच में छूट गया कौन सा, लाइफ ऑफ एसेट्स की, है ना। चलिए तो यहां तक हम लोग चर्चा कर चुके हैं। I hope इतनी बात आपको क्लियर होगी। बाकी नेक्स्ट वीडियो में हम लोग स्टार्ट करेंगे method first straight line method, ठीक है बेटा। I hope यहां तक आपको क्लियर होगा। Okay, bye bye, thank you very much.